इस वीडियो में हम pH skill और acids और alkalis के अन्य simple indicators के बारे में जानेंगे। हम जानते हैं कि कोई भी चीज acidic, neutral या alkaline क्यों होती है। कोई भी चीज acidic, neutral या alkaline है इसे एक indicator का use करके पता लगाया जा सकता है। Indicators भे पदार्थ होते हैं जो acidic या alkaline वातावरण में अलग रंगों को दर्शाते हैं। Litmus paper एक simple indicator है जो हमें ये बताता है कि कोई भी चीज acid है या alkaline होता है। Litmus paper likens से बनता है जो सेंक्णों वर्षों से कपड़ों को डाई करने के लिए use किया जाता है। इसे एक liquid या paper के रूप में use किया जा सकता है। Paper ज्यादा आसान और भरोसे मंध होता है। ये लाल Litmus paper और नीले Litmus paper के रूप में आता है। लाल Litmus paper alkaline conditions में लाल से निले रंग में बदल जाता है लेकिन acidic condition में ये रंग नहीं बदलता। और नीला लिट्मस पेपर एसिड के लिए रंग बदलता है। लेकिन लिट्मस पेपर हमें केवल ये बताता है के कोई भी चीज एसिड है या ऐलकली। लेकिन ये नहीं बताता कि वो कितना ऐसिड एक या ऐलकलाइन है। इसके लिए हमारे पास pH scale और एक universal indicator है Universal indicator, webin indicators या dyes का मिश्रण होता है जो कई रंगों में बदल सकता है और इसलिए ये हमें solution की pH value भी बदाता है इसे भी एक liquid या paper के रूप में यूज किया जा सकता है pH 0 से 14 तक मापा जाता है 0 बहुत ज्यादा acidic, 7 neutral और 14 बहुत ज्यादा alkaline होता है stomach acid लगभग 2 pH के साथ एक strong acid होता है acid rain का pH लगभग 5.5 होता है 7 pH के साथ शुद्ध जल neutral होता है समुदरी जल थोड़ा alkaline होता है साबुन वाला पानी एक strong alkaline है और bleach pH 13 के साथ एक बहुत strong alkaline है पूरे pH spectrum को cover करने की अपनी क्षमता के कारण ही universal indicator को इसका ये नाम दिया गया है ऐसे और indicators भी हैं जिनका use दूसरे रंगों के लिए किया जाता है लेकिन अभी आपके लिए इन दोनों को जानना ही काफी है हम एक pH meter का use करके pH की और भी accurate reading प्राप्त कर सकते हैं लाल litmus paper alkalies के लिए और नीला litmus paper acids के लिए रंग बदलता है और universal indicator हमें और अधिक detail में ये भी बता सकता है कि 0 से 14 pH scale पर एक solution कहां होना चाहिए 0 से 6 तक acids, 7 पर neutral और 8 से 14 तक alkalie होते हैं प्राप्त कर सकते हैं